Hello everyone, welcome to my channel PK Commerce study. कैसे हैं आप लोग फ्रेंड्स? उम्मीद है आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे फ्रेंड्स। क्योंकि फ्रेंड्स दुनिया में कोविड नाइन्टीन का प्रकोप बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, तो अपने स्वास्थ्य का आप लोग अच्छे से ध्यान रखिएगा और अपनी पढ़ाई पे फोकस बनाए रखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि दुनिया इधर से उधर क्यों ना हो जाए लेकिन आप लोगों का एग्ज़ाम तो होना ही है। इसीलिए मैं आप लोगों के एग्ज़ाम को देखते हुए ही मैं बिजनेस स्टडीज़ यानी कि क्लास ट्वेल्थ का एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो कि ये क्वेश्चन मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो अच्छे से ये क्वेश्चंस को आप लोग समझिए। पिछले वीडियो में आप लोगों को भर्ती के बारे में बताई थी, यानी कि रिक्वायरमेंट क्या होता है उसके बारे में। अगर आप लोग उसको अभी तक नहीं देखें तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वे सभी वीडियोस देख लीजिए। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दी हूँ बिजनेस स्टडीज़ का। तो आज का क्वेश्चन है चयन के अर्थ, परिभाषा एवं चयन नीति, यानी कि सिलेक्शन के मीनिंग क्या होता है, definition क्या होता है, इसके चयन करने का यानी सिलेक्शन करने का पॉलिसीज क्या होता है, कौन कौन से रूल्स को फॉलो करना पड़ता है एक सिलेक्शन के लिए। तो यानी कि फ्रेंड्स भर्ती जब रिक्रूटमेंट होता है, चयन करने का भी बहुत सारे प्रोसेस होता है, एग्ज़ाम होता है, प्री मेंस, ये सभी क्लियर करने के बाद जाके इंटरव्यू फेस करना होता है। उसके बाद बहुत सारे कैंडिडेट अगर सिलेक्टेड हो जाते हैं तो उनमें से भी कुछ चुनिंदा लोगों का चयन किया जाता है, उसे ही सिलेक्शन करना कहते हैं। तो आगे हम लोग शाब्दिक अर्थों में समझेंगे कि चयन का मीनिंग क्या होता है। तो चलिए आगे हम लोग समझते हैं क्या होता है चयन का मतलब। तो देखिए फ्रेंड्स, कर्मचारियों का चयन यानी कि जितने भी लोग होते हैं, जितने भी आवेदक होते हैं, जितने अप्लीकेंट होते हैं, जितने वो पद के लिए, जिस पद के लिए वैकेंसी निकाला गया है उस पद को भरने के लिए बहुत सारे जितने अप्लीकेंट होते हैं, आवेदक होते हैं, बहुत सारे लोग उस फॉर्म को फिल करते हैं। तो उनमें से जो योग्य व्यक्ति होता है उस व्यक्ति का सिलेक्शन किया जाता है। तो यहाँ देखिए क्या बताया गया है, चयन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से संस्था में रिक्त पदों की पूर्ति की जाती है, यानी कि सिलेक्शन किया जाता है संस्था में जितने भी खाली पद होते हैं वे सभी का। तो संस्था में पद तो खाली होता है लेकिन उसके लिए आवेदकों की संख्या भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। अगर उसके लिए वैकेंसी निकाला जाता है तो बहुत तरह के व्यक्ति उस पद के लिए भरते हैं, लेकिन संस्था में रिक्त स्थानों को भरने के लिए अनेक आवेदन पत्र प्राप्त हो जाते हैं। प्राप्त आवेदन पत्रों में से जिस आवेदक की योग्यता, अनुभव आदि कार्य विशेषता के अनुरूप होते हैं उनका चयन कर लिया जाता है। ध्यान रहे, की प्रक्रिया केवल नए आवेदकों तक सीमित नहीं होती है, अपितु संस्था के कार्यरत कर्मचारी भी इनमें आवेदन कर सकते हैं। यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पे वही बताया गया है कि जो पद होता है संस्था या कंपनी में, उस पद को भरने के लिए जो भर्तियाँ ली जाती है उसमें से बहुत सारे आवेदन पत्र प्राप्त हो जाते हैं, बहुत सारे आवेदक होते हैं जो कि उस फॉर्म को फिल करते हैं। तो उनमें से वैसे व्यक्तियों का चयन किया जाता है जो उस पद के लिए एलिजिबल होते हैं, यानी कि उसमें टैलेंट होता है, उसमें कितना एक्सपीरियंस है उस कार्य के प्रति, तो ये सभी को देखते हुए उसका टेस्ट लिया जाता है। और यह ध्यान में भी रखा जाता है कि ये जो प्रक्रिया होता है ये केवल आवेदकों, नए आवेदकों के लिए ही सीमित नहीं होता है, ये जितने भी संस्था में कार्यरत कर्मचारी होते हैं वे भी आवेदन करते हैं। अगर वे एलिजिबल होते हैं तो उसके पद के प्रमोशन कर दिया जाता है। आगे हम लोग समझेंगे कि definition of selection यानी कि चयन की परिभाषा क्या होती है। चयन की प्रमुख परिभाषाएं निम्नलिखित है। यानी कि फर्स्ट में आता है डेल योडोर के अनुसार चयन का क्या मतलब बताया है, तो चयन वह प्रक्रिया है जिसमें प्रार्थियों यानी कि आवेदकों के दो भागों को विभाजित कर दिया जाता है। यानी कि डेल जो है वो उनका कहना है कि जो चयन की प्रोसेस होती है उसमें आवेदकों को दो भागों में बांट देता है। इसमें वे जिन्हें रोजगार दिया जाना है तथा जिन्हें रोजगार नहीं दिया जाना है। यानी कि जो सिलेक्शन की प्रक्रिया होती है उसमें दो भागों में विभाजित कर दिया जाता है। आवेदकों के अप्लीकेंट जितने भी फॉर्म फिल किए जाते हैं, कुछ लोगों का सिलेक्शन कर दिया जाता है तो कि-, किसी का रिजेक्ट कर दिया जाता है, यानी कि कुछ लोगों की भर्ती नहीं ली जाती है। तो सेकेंड परिभाषा आती है फ्रेंड्स आप लोगों की। सेकेंड परिभाषा में क्या बताया है, वेहरिच एवं कुंटज के अनुसार, यानी कि वेहरिच और कुंटज का क्या कहना है, प्रबंधकीय चयन विभिन्न प्रार्थियों में से उस प्रार्थी का चयन करता है जो पद के लिए आवश्यक योग्यताओं के आधार पर सर्वाधिक उपयुक्त है। यानी कि जो वेहरिच और कुंटज है फ्रेंड्स, उन लोगों ने ये कहा है सिलेक्शन को कि सिलेक्शन तब होता है जो प्रबंधकीय चयन में, यानी कि मैनेजमेंट के जो सिलेक्शन है, सिलेक्शन की जो प्रक्रिया उसको फुलफिल अच्छे से करता है, जो ज़्यादा सर्वाधिक उपयुक्त है, उसमें टैलेंट भी है, उसमें एलिजिबिलिटी भी है, एक्सपीरियंस भी है उस कार्य को लेकर कुछ वर्षों का, तो उस व्यक्ति का सिलेक्शन किया जाता है उस पद के लिए। तो इसे ही सिलेक्शन कहा जाता है। ये नहीं कि आपके पास तो डिग्री है लेकिन आप में एक्सपीरियंस नहीं है तो आप उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे फ्रेंड्स। वहाँ पे अगर एक्सपीरियंस आपसे ज़्यादा है तो उस व्यक्ति का सिलेक्शन होगा, ना कि आपका। तो इसीलिए यहाँ बताया गया है कि यहाँ पे जो पद किया जाता है, जो पद निकाला जाता है, उसमें आवश्यक योग्यताओं के आधार पर जो सर्वाधिक उपयुक्त होता है उसी का सिलेक्शन किया जाता है। तो देखिए उपयुक्त यानी कि ऊपर में जितने भी हम लोग परिभाषाएं दिए गए थे वे सभी का अध्ययन करने के बाद यह स्पष्ट होता है। तो फ्रेंड्स जितने भी उपयुक्त परिभाषाएं दी गई है उससे यह स्पष्ट होता है कि प्रक्रिया जो है, एक चयन जो है वो एक प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत पद की आवश्यकताओं के अनुरूप सर्वाधिक उपयुक्त व्यक्ति का चयन किया जाता है। यानी कि जिसमें ज़्यादा मात्रा में बहुत सारे तो वैकेंसीज वैकेंसीज में एप्लीकेशन तो जमा हो जाते हैं, बहुत सारे आवेदक फॉर्म को जमा कर देते हैं, लेकिन उसमें से जो सिलेक्शन करता होता है, चयन करता होता है, वो उसमें से वैसे व्यक्ति का चयन करता है जिसमें सबसे ज़्यादा टैलेंट हो, जो जिसमें एक्सपीरियंस हो, उस व्यक्ति का चयन किया जाता है। तो इसे ही चयन कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग समझते हैं कि चयन की पॉलिसी क्या है। चयन नीति, selection policy, प्रभावी चयन नीति के तत्व कुछ इस तरह से दिए गए हैं। Elements of an effective selection policy. कर्मचारियों का चयन करने के लिए एक उपयुक्त चयन नीति का होना आवश्यक है। इस उपयुक्त चयन नीति के प्रमुख अग्रलिखित है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं कि क्या क्या इसके प्रभावी तत्व है। तो सबसे पहले यहाँ बताया गया है फर्स्ट में, चयन का कार्य कुशल एवं प्रभावी चयन मंडल की स्थापना करके उसको सौंप देना चाहिए। यानी कि जो चयन किया जाता है उसमें से जो कुशल यानी कि स्किल होता है जिस व्यक्ति में और जो इफेक्टिव तरीके से एक चयन मंडल होता है उसकी एक स्थापना कर दिया जाता है और स्थापना करके उस चयनित व्यक्ति को सौंप दिया जाता है। सेकेंड नंबर पे आता है कर्मचारियों का चयन कार्य के अनुरूप किया जाना चाहिए। यानी कि जो सिलेक्शन करता है उसे यह देखना चाहिए कि किस तरह का कार्य है। यानी कि फ्रेंड्स कभी-कभी संस्था में कभी मैनेजर पद का सीट खाली होता है, कभी क्लर्क, कभी पियून, तो कभी कुछ भी तरह का वैकेंसी निकल कर आता है। तो उसमें से जिस तरह की योग्यता है उसकी योग्यता के अनुसार ही उस व्यक्ति का सिलेक्शन करना चाहिए। थर्ड नंबर पॉइंट आता है, अच्छे तथा कुशल व्यक्तियों को प्राप्त करने के लिए चयन कार्य केवल एक स्रोत से ही नहीं बल्कि सभी स्रोतों से किया जाना चाहिए। यानी कि जब भी चयन किया जाता है सिर्फ अच्छा या कुशल व्यक्ति को प्राप्त करने तक ही नहीं बल्कि सभी स्रोतों में भी किया जाना चाहिए। यानी कि सभी जितने सोर्सेस होते हुए सभी को देखते हुए कुशल व्यक्तियों का चयन करना चाहिए।
सेकेंड नंबर पे ये भी देखा जाता है, यानी कि फोर्थ नंबर आता है यहाँ पे आप लोगों का। फोर्थ नंबर में बताया गया है कि चयन नीति लोचदार होनी चाहिए ताकि आवश्यकता के अनुसार उसमें पर्याप्त परिवर्तन किया जा सके। फाइव नंबर में आता है चयन नीति पक्षपात रहित होनी चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई रिलेटिव अपने रिलेटिव का सिलेक्शन कर ले, यानी कि ऐसा बहुत जगह होता है फ्रेंड्स कि बहुत जगह ऐसा होता है कि किसी व्यक्ति अपने रिलेटिव्स को ही उस पद के लिए डाल देता है, उसमें भले ही उसमें कोई टैलेंट नहीं है लेकिन उसमें उस व्यक्ति को उस पद के लिए एलिजिबल बना दिया जाता है, जो कि ये गलत है। इसीलिए यहाँ बताया गया है चयन नीति के अनुसार पक्षपात रहित होनी चाहिए। सिक्स नंबर पे आता है अलग अलग उद्योगों में आवश्यकता अनुसार नीति को अपनाना चाहिए, यानी कि जितने भी उद्योग होते हैं अपने अनुसार अपने आवश्यकता के अनुसार नीतियों को अपनाकर सिलेक्शन करना चाहिए और वैसे कर्मचारियों को वहाँ पे रखना चाहिए, ना कि कोई पागल व्यक्ति हो या फिर मंदबुद्धि भी नहीं होना चाहिए और चोर, ये सब किसी तरह का कोई इल्ज़ाम उस पर नहीं लगा होना चाहिए। सेवन नंबर पॉइंट पे आता है संस्था में भिन्न भिन्न स्तरों पर कार्य करने वाले व्यक्तियों को एक जैसी नीति का पालन नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट आता है एट नंबर पे बताया गया है, एट नंबर में बताया गया फ्रेंड्स कर्मचारियों के चयन के लिए पहले से ही प्रमाप निश्चित कर लेना चाहिए कि कितने व्यक्तियों का चयन करना है। इन प्रमापों के अनुरूप ही कर्मचारियों का चयन किया जाना चाहिए। नेक्स्ट आता है आप लोगों का दसवां नंबर पॉइंट आ जाता है फ्रेंड्स कि चयन नीति स्पष्ट एवं सुगम होनी चाहिए। दी अर्थीय यानी कि कोई दूसरा अर्थ या भाषा संस्था की समस्याओं के जाल में फंसा देते हैं, यानी कि मतलब भाषा का भी वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा महत्व रखता है कि अगर दूसरे स्टेट का अदर लैंग्वेज जानता है और उस में एक्सपीरियंस भी है, एलिजिबिलिटी भी है, लेकिन उसमें ये समस्या आता है कि वहाँ के लोगों की बोलचाल को नहीं समझ पाता है। नेक्स्ट आता है इलेवन नंबर पे, चयन नीति संगठन के सिद्धांतों एवं सरकारी नीति के अनुरूप होनी चाहिए, यानी कि जो भी चयन किया जाएगा संगठन में उसके सिद्धांतों के अनुसार सरकारी नीति के अनुरूप होना चाहिए। ट्वेल्व नंबर पे आता है संस्था को अपने चयन उद्देश्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए चयन नीति का कठोरता के साथ पालन करना चाहिए, यानी कि जब भी उसे चयन करना है तो उसे एक ठोस निर्णय के साथ एक मतलब कठोर नियम के अनुसार उस उसका जो चयन का प्रोसेस है उस पर उद्देश्य में सफलता प्राप्त करने के लिए ठोस नियम का होना बहुत ज़रूरी है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोग बहुत ही अच्छे से समझे चयन के अर्थ, परिभाषा एवं चयन नीति को। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ। अगर चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर जरूर करें। Thank you.